वहीं करनाल के Akarsh Kaushal को कोविड काल में लोगों की कोविड आरटीपीसीआर टेस्ट की रिपोर्ट के लिए पोर्टल बनाने को लेकर पीएम नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से नवाजा है, सम्मानित किया है। आकर्ष को एक लाख रुपए का इनाम भी मिला है। आकर्ष और उनके परिजनों से खास बातचीत की है हमारे संवाददाता हिमांशु नारंग ने। सुने।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की तरफ से आज उनतीस बच्चों को राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिया गया। उसमें एक करनाल का भी बच्चा है Akarsh Kaushal, उसी से बात करते हैं। आकर्ष, कितनी खुशी और किस लिए आपको ये अवार्ड दिया गया, जनता को बताइए।
प्रधानमंत्री से कोई पुरस्कार मिलना बहुत गर्व की बात होती है और ये अवार्ड मुझे सोशल सर्विस के लिए मिला है। फर्स्ट वेव के दौरान लोगों को आरटीपीसीआर रिपोर्ट के, के लिए एक्सेस नहीं था और उन्हें अगर कोई सिक लीव चाहिए या फिर हॉस्पिटल में एडमिशन चाहिए तो वो ले नहीं पा रहे थे। तो मैंने एक ऑनलाइन पोर्टल बनाया जिससे लोग आरटीपीसीआर रिपोर्ट्स अपने डाउनलोड कर सकते हैं और जो भी उनकी यूजेज़ हैं उसको वो यूज़ कर सकते हैं।
आ, किस तरीके से देखते हैं जिंदगी में आगे क्या करना है, फिलहाल आप क्या कर रहे हैं और लोगों की मदद आने वाले समय में आप किस तरीके से करेंगे?
अभी तो मैं ट्वेल्थ के बोर्ड्स की तैयारी कर रहा हूँ और ट्वेल्थ के बाद मैं कंप्यूटर साइंस करना चाहता हूँ, वो मेरा हमेशा से ही पैशन है। और उसके बाद मैं चाहता हूँ एक टेक स्टार्टअप खोलूँ जिससे लोगों की जितनी मैं मदद कर सकूँ वो पॉसिबल हो।
उम्मीद करते हैं कि आकर्ष आने वाले भविष्य में लोगों की मदद करता हुआ नजर आएगा, क्योंकि कोविड के समय में उसने एक ऐसा प्रयास किया जिससे आम लोगों को घर बैठे ही जो उनकी कोविड की रिपोर्ट थी वो मिलती हुई नजर आई थी। आ, कितनी खुशी आपके लिए, क्योंकि माँ सबसे ज्यादा खुश होती है।
खुशी की तो कोई सीमा नहीं है जी, इतना बड़ा अवार्ड हमारे बच्चे ने जीता है तो करनाल के लिए, पूरे हरियाणा स्टेट के लिए, हम सबके लिए बहुत बहुत गर्वशाली सौभाग्यशाली बात है ये। आशा करती हूँ कि आगे और भी बच्चे ऐसे ही मेहनत करेंगे, उनके माता-पिता उनको, उनके परिजन उनको प्रोत्साहित करेंगे और वो भी ऐसे ही शहर का नाम, स्टेट का नाम और भारत का नाम और ऊंचा करेंगे।
तो यही माता का एक संदेश है कि आकर्ष जिंदगी में कुछ और अच्छे मुकाम हासिल करेगा, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की तरफ से सम्मान मिलना अपने आप में एक गर्व की बात है। और पूरे भारत से उनतीस बच्चों को राष्ट्रीय बाल पुरस्कार आज दिया गया है। Khabrain Abhi Tak के लिए करनाल से हिमांशु नारंग।